आप चाहते हो कि आपकी स्किन टाइट, ब्राइट, चमकदार रहे, 40 की उम्र में आपकी ये 24 की दिखे, आपकी स्किन हमेशा ग्लो करती रहे, हेल्दी रहे, चमकती रहे, दमकती रहे, तो आज का वीडियो आप सभी के लिए ही है।
Hi friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बता फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और अपनी लाइफ में मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आज के वीडियो में आपको एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जो आपकी स्किन को white, bright, tight, glass skin और आपकी स्किन पे जो छाइयाँ हैं, पिगमेंटेशन है, दाग धब्बे हैं, इक्वल नहीं है, डार्क है, डार्क स्पॉट्स हैं, ये सारी प्रॉब्लम दूर करेगी। और साथ ही आपकी स्किन पे एंटी एजिंग की प्रॉब्लम है, झुर्रियाँ हो गई हैं, स्किन ड्राई हो गई है, रूखी हो गई है, फट गई है, चाहे जैसी भी स्किन प्रॉब्लम हो, ये सारी प्रॉब्लम को दूर करेगा और आपकी स्किन को यंग बनाएगा आपकी। बट आपको इस रेमेडी को यूज करना होगा, ये नहीं कि आपने एक दिन किया, दो दिन किया और फिर आप इसे छोड़ दोगे, ठीक है। क्या दिन करते हैं, दो दिन करते हैं, फिर उसको यूज नहीं करते हैं, फिर कुछ नया सोचते हैं, कुछ नई रेमेडी मिल जाए जो बिल्कुल जादू कर दे, यही होता है। बट मेरे कहने पे ना आज की जो रेमेडी है इसे सेवन डे आप कंटिन्यू करके देखिए, आपकी स्किन को तो लाइट करेगा ही, आपके चेहरे पे चमक तो लाएगा ही और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी, चमक रहेगी। और आपको बहुत महंगा जो फेशियल होता है ना, हर मंथ में आप दो बार कराते हो या एक बार कराते हो तो उसकी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो चलिए देख लेते हैं आज की रेमेडी बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। हर चीज़ आपको किचन में मिल जाएगा, कुछ भी आपको मार्केट से नहीं लेना होगा। मैं कोशिश यही करती हूँ ना, जो भी रेमेडी आपको बताऊँ हर चीज़ घर में ही मिल जाए, बाहर से ना लेना हो, क्योंकि जब हमें कुछ बाहर से लेना होता है ना तो फिर हम उस रेमेडी को यूज नहीं करते हैं, और तो आप समझ सकते हो क्यों यूज नहीं करते हैं, ठीक है। तो इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो और आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, तो please subscribe my channel, bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो बबीता राज के नाम से। तो चलो सबसे पहले हमें क्या लेना है, तो सबसे पहले आपको लेना है दही। ये देखिए दही मैंने यहाँ लिया है और दही हर तरह की स्किन प्रॉब्लम को तो दूर करता ही, हमारी स्किन को हेल्दी बनाता है, टाइट करता है और फेयर करता है। दही में skinwhitening प्रॉपर्टीज पाई जाती है। सब सब बहुत अच्छे से जानते हो, जो दही होता है हेल्थ के लिए तो अच्छा होता ही है, साथ ही हमारे स्किन को हाइड्रेट करता है, स्किन पे नमी बनाए रखता है, स्किन को रूखी नहीं होने देता है, बेजान नहीं होने देता है, दाग धब्बों को भी दूर करता है। और साथ ही दही में ना लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो स्किन को चमकदार बनाता है, यंग रखता है, झुर्रियाँ और Wrinkles आने से रोकता है, ठीक है। तो यहाँ हमने लिया है वन स्पून दही। दही तो मैं जब भी दही की रेमेडी आपको बताती हूँ तो बोलती हूँ दही थोड़ी सी खट्टी होनी चाहिए, ठीक है। फ्रेश दही नहीं लेना है, एक दो दिन पुरानी दही लेना है, थोड़ी खट्टी होनी चाहिए। तो अगर आप तुरंत असर देखना चाहते हो अपने स्किन पे तो आपको खट्टी दही लेना है, ठीक है।
अब चलिए मैं बताती हूँ दूसरी चीज़ इसमें हम क्या ऐड करेंगे जो आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम दूर करेगा। आपकी रंगत को तो फेयर करेगा ही, छाया, पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट है उसे दूर करेगा और आपकी स्किन से डेड स्किन निकालेगा। इस फेस पैक को आपको डेली यूज करना है, ठीक है। आप चाहो तो एक दिन गैप भी कर सकते हो, ठीक है, और टीनेजर में तो भी यूज कर सकते हो, फुल बॉडी पे भी यूज कर सकते हो। तो चलिए देख लीजिए क्या लेना है किचन से और हमें दो चीज़ें, ठीक है, फटाफट।
तो फ्रेंड्स आपको लेना है मसूर दाल। जी हाँ, और ये दाल है ऑरेंज कलर की है, छिलके उतरी हुई दाल आपको लेनी है। ये दाल ना जादू करती है हर रेमेडी में, आपकी स्किन को टाइट भी करती है, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, छाइयों की प्रॉब्लम है, आपकी स्किन इक्वल नहीं है तो ये प्रॉब्लम दूर करती है, आपकी स्किन को सॉफ्ट स्मूथ बनाती है। तो इस दाल को आपको लेना है दो बड़े चम्मच, क्वांटिटी आपके ऊपर है, आप चाहो तो इस पाउडर को बना के स्टोर भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं दो बड़े चम्मच ली हूँ मसूर दाल, जो हमारी स्किन को टाइट करेगी, ब्राइट करेगी, ग्लास स्किन देगी, बेदाग बनाएगी, खूबसूरत बनाएगी। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो हमारी स्किन को हेल्दी बनाते हैं, ठीक है। यहाँ जो ऐड करूँगी वो लूँगी फ्रेश ऑरेंज के छिलके, जिसे मैंने हल्की छाँव में सुखा लिया है। और ऑरेंज पील पाउडर भी आप ले सकते हो, बट आप फ्रेश ऑरेंज के छिलके लोगे तो ज़्यादा बेहतर रिजल्ट पाओगे। और ये आपकी स्किन को निखारता है, आपके कलर को इक्वल करता है, छाया पिगमेंटेशन को दूर करता है और ये दोनों मिक्स होकर के आपकी स्किन को हेल्दी बनाते हैं, गोरा बनाते हैं, मतलब आपके चेहरे पे एक चमक लाते हैं और हर तरह की स्किन प्रॉब्लम को दूर करते हैं। तो इसका आपको एक फाइन सा पाउडर बना लेना है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ, मैंने इसे बना करके स्टोर कर लिया है। तो ये देखिए ग्राइंडर में अच्छे से इसे पीस लेना है और एक फाइन सा पाउडर बना करके आपको इसे रख लेना है। फिर मैं बताती हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड करनी की स्किन की हर तरह की प्रॉब्लम को दूर करेगा और 40 की उम्र में या आपकी जो भी एज हो आपकी स्किन पे रिंकल झुर्रियाँ आने से रोकेगा। ये पाउडर आपकी स्किन से हर तरह के स्पॉट्स को दूर करेगा। तो यहाँ पे एक बाउल लिया, इसमें वन स्पून हम ये पाउडर लेते हैं। फिर चलिए बताते हैं और क्या क्या चीज़ें ले।
तो आपने देख लिया क्या लेना है और ये पाउडर बना करके आप स्टोर करके एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हो। जब भी कोई रेमेडी बना रहे हो, ठीक है, उसमें आपको हाफ स्पून मिक्स कर लेना है। ये आपकी स्किन से छाइयाँ भी हटाता है और आपकी स्किन को टाइट भी करता है और आपकी जो एज है ना कम कर देता है, आपकी स्किन की एज को कम कर देता है। तो यहाँ पे दही है, तो यहाँ पे हमने मसूर दाल, ऑरेंज के छिलकों का पाउडर लिया है, ठीक है। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, बहुत ही जैसे लग रहा है कि हम यहाँ पे ऑरेंज जूस निकाले हैं, बहुत अच्छी आ रही है, ठीक है। इसमें हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, ये है ना दही में इसको हम थोड़ा थोड़ा डालेंगे, हाँ मतलब थोड़ा क्या दही में हम इसे डाल देंगे। ये लगभग वन स्पून है, तो हम डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ठीक है। और मिक्स करने के बाद ये किस तरह होगा मैं आपको दिखाती हूँ।
अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप यहाँ पे ऑयल भी मिक्स कर सकते हो, ग्लिसरीन भी ऐड कर सकते हो, ठीक है, हाफ स्पून, ये देखो। और आपकी स्किन ऑयली है तो आपको यहाँ कुछ भी ऐड नहीं करना है। तो अब यहाँ हम जो ऐड करेंगे एलोवेरा जेल लेंगे, फ्रेश एलोवेरा जेल है तो बहुत अच्छा है, तो वो आप लेंगे वन स्पून। और मार्केट का आप ले रहे हो तो आपको लेना है हाफ स्पून। एलोवेरा जेल आपको सूट नहीं करता है तो आप यहाँ पे हनी लोगे, शहद लोगे, ठीक है, बस। और इसमें हम मिक्स करेंगे एलोवेरा जेल हाफ स्पून। यहाँ पे देखिए, यहाँ मैंने एलोवेरा जेल ले लिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्सिंग आपको बहुत अच्छे से करना है। इस फेस पैक को आप बना करके रख भी सकते हो, आप इसे नाइट में भी लगा सकते हो, डे में भी लगा सकते हो, जब आपकी इच्छा हो तब आप इसे लगा सकते हो। तो चलो मैं फेस पे लगा के दिखाती हूँ, फिर दिखाती हूँ कि फेस कितना ग्लो करता है और कितना टाइट होता है, ठीक है। और सारी डेड स्किन कैसे निकलती है और स्किन क्लीन कैसी होती है। आप
तो चलिए फ्रेंड्स, बताते इसे लगाते कैसे। सुबह सुबह जब भी टाइम हो तब आप इसे लगाइएगा, फेस वॉश करने के बाद इसे आप लगाइएगा। और आपके फेस पे बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, डेड स्किन जमा है, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, मैल जमा है, स्किन क्लीन नहीं है, तो आपको मसाज करना है, ठीक है। वन मिनट तक आप मसाज करोगे, सारी डेड स्किन निकलेगी और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डीप क्लीन होगी। हर तरह की जो मैल जमा होती है ना, जितना भी हम फेस पैक बार बार यूज करते हैं और कोल्ड क्रीम सर्दियों में यूज करते हैं, वो जाके जमा हो जाती है, अच्छे से क्लीन नहीं हो पाती है फेस वॉश से। तो इस रेमेडी से ये तो दूर होने ही वाला है, मतलब आपकी स्किन बहुत ज़्यादा क्लीन होगी। फिर आपको इसे फेस पैक की तरह पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना है और इसे सूखने देना है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट। पंद्रह से बीस मिनट बाद आप इसे कैसे हटाना है, इसके रिजल्ट आप देखना, ठीक है। और ये देखिए, आप कहते हो ना दीदी किसी सांवली लड़की को दिखाओ, तो यार मेरे पास ऐसी कोई भी लड़की नहीं है और कोई भी लड़की कैमरे के सामने नहीं आना चाहती। मैं बहुत बड़ी यूट्यूबर तो हूँ नहीं कि मेरी पूरी टीम हो, ठीक है। तो यहाँ देखिए पंद्रह बीस मिनट बाद ये फेस पैक अच्छे से सूख चुका है। अब इसे आपको हल्के हाथों से मसाज करके निकालना चाहो तो निकाल सकते हो, या तो किसी कॉटन के कपड़े से डिप करके पानी में इस तरह भी आप निकाल सकते हो। फिर आपको फेस वॉश का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है तीन से चार घंटे तक, और नॉर्मल पानी से फेस को क्लीन करना है, कोई अच्छा सा मॉइस्चराइजर लगा लेना है। और इस रेमेडी को आपको वीक में रोज़ाना भी कर सकते हो, कंटिन्यू भी कर सकते हो, या तो एक दिन गैप करके भी कर सकते हो। जब लगे कि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा हेल्दी हो गई, चमकदार हो गई है, तो आप धीरे धीरे करके इस रेमेडी को छोड़ सकते हो।
और ये फेस पैक हर एज के लोग, गर्ल्स बॉयज सभी यूज कर सकते हैं, हर टाइप की स्किन के लिए बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलता है। चलती हूँ, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो।